हेलो बच्चों, हम पढ़ रहे थे एक Geography का एक चैप्टर जिसका नाम है India Climate Vegetation and Wildlife. इसमें हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया था, जैसे Climate क्या होता है, सीज़न क्या होते हैं India के। साथ ही साथ हमने एक अलग-अलग तरीके के जंगलों के बारे में पढ़ना शुरू किया था। तो हमने एक तरह के जंगल के बारे में पढ़ा था जिसका नाम था ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। आज हम एक अगले जो नया जो है उसके बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट। तो ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट के बारे में हमें पढ़ना है। तो These are called monsoon forest and are not very dense. They shed their leaves at particular time in the year. तो ये जो है ये मानसून वाले जंगल होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो जंगल होते हैं ये उतने घने उतने मतलब घने नहीं होते जितने ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट होते हैं, ठीक है। तो ये उनके मुकाबले कम होते हैं और ये जो मौसम के हिसाब से हर वक्त एक हाँ कोई एक, एक इनका वक्त होता है जहाँ पे ये अपने पत्ते इनके झड़ जाते हैं, यानी पतझड़ का इनका वक्त आता है। कुछ इस तरह से होते हैं ये जंगल। Important trees are sal, neem, peepal, teak, shisham and they are found in Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Bihar, Jharkhand, Chhattisgarh, Odisha and parts of Maharashtra. तो जो इसमें जो सबसे जो अहम या जिनकी अहमियत ज़्यादा मानी जाती है जिन दरख्तों की, वो है साल का पेड़, नीम का पेड़ या पीपल का दरख्त, टीक का या शीशम का। और ये ख़ास तौर पे कहाँ मिलता है? मध्य प्रदेश में मिलता है, उत्तर प्रदेश में, बिहार में, झारखंड में, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और कुछ महाराष्ट्र के हिस्सों में, वहाँ के जंगलों में मिलते हैं। फिर आता है एक अगला जो थॉर्नी बुशेस। थॉर्नी से अगर आपको है कांटे वाले, कांटे वाली झाड़ियाँ, कांटेदार झाड़ियाँ या कांटों वाली झाड़ियाँ आप इनको बोल सकते हैं। तो this vegetation is found in dry parts of the country and the leaves are in the form of spines to save water. तो ये जो, ये जो इस तरह की जो पैदावार होती है या जो इस तरह के जो पौधे होते हैं जो जिनमें कांटे होते हैं, ये ज़्यादातर उन इलाकों में होते हैं जहाँ पे पानी की कमी होती है, ठीक है, जिन इलाकों में। और इनके जो पत्ते नहीं निकल, इन पेड़ों के पत्ते नहीं निकलते, इनमें कांटे होते हैं। जैसे आपने वो कैक्टस का प्लांट देखा होगा, ऐसा होता है वो कुछ ऐसा, ऐसा कुछ कैक्टस का प्लांट होता है। उसका क्या काम होता है, उसमें देखते हो आप कांटे होते हैं ऐसे ऐसे ऐसे, अगर आपने कहीं देखो तो ये ख़ास तौर पे राजस्थान या वहाँ पे उन जगहों पे उगता है जिसमें पानी की बहुत कमी होती है, जिन राजस्थान इन जगहों पे। तो ये कांटे क्या करते हैं, ये पानी की बचत करते हैं ये, ठीक है। कुछ इस तरह के होते हैं झाड़ियाँ जो जिसको बोलते हैं। Important trees are cactus, khair, babool, kikar and they are found in Rajasthan, Punjab, Haryana, Gujarat and eastern slopes of Western Ghats. तो ये जो इसमें जो ज़रूरी जो अहम जो दरख्त है वो है कैक्टस के। कैक्टस जो मैंने आपको बताया कांटे का, खैर है एक बबूल का या कीकर का, ये ज़्यादातर राजस्थान में मिलते हैं जो मैंने आपको पहले बताया था। पंजाब में भी मिलते हैं, पाए जाते हैं, हरियाणा में भी पाए जाते हैं, गुजरात भी एक का एक हिस्सा जो है वो भी रेगिस्तान है। इन सब जगहों पे ये मिलते हैं। फिर जो अगला है वो है माउंटेन Vegetation, यानी जो पहाड़ों पे जो पौधे उगते हैं उनके बारे में। तो क्या है, the vegetation on mountain changes with changes in height because at height increases temperature drops. जो पेड़ों पे जो पहाड़ों पे मतलब पहाड़ों पे जो बदलाव आते हैं, जो उनकी जो जो पहाड़ जो जो पहाड़ों पे जो पौधे उगते हैं वो उनकी ऊंचाई के हिसाब से बदलते रहते हैं। जैसे जैसे ऊंचाई पहाड़ की बढ़ती है वैसे वैसे वहाँ का जो टेम्परेचर होता है उसमें गिरावट आती है। क्या देखिए ये कुछ जंगल है जो पहाड़ों पे कुछ आप आमतौर पे देखते ही होंगे। At the height of 1500 to 2500 meters most trees are conical in shape. जो अगर आप अमूमन देखोगे 1500 से 2500 मीटर की ऊंचाई पे पहाड़ की, वहाँ पे जो पेड़ होते हैं वो कॉनिकल होते हैं। कॉनिकल मतलब कॉन शेप के, उनके कुछ इस तरह की चाल होती है पेड़ों की, आपने देखा ही होगा इस तरह की चाल होती है। अगर दूर से देखोगे तो आपको लगेगा कॉनिकल शेप है, ठीक है। तो और इनको जो नाम दिया जाता है इनको एक तरीके से कनिफेरियस ट्रीज़ बोलते हैं, यानी कनिफेरियस के दरख्त भी बोला जाता है। तो इनमें जो खासकर जो पेड़ आते हैं वो आते हैं चीड़ के पेड़, पाइन यानी पाइन जिसको बोलते हैं सनोबर के पेड़, दरख्त या दीदार के दरख्त, इस इन कनिफेरस में सबसे मशहूर जो माने जाते हैं, जो आमतौर पे हम कश्मीर में देखते हैं।
फिर आता है एक मैनग्रोव फॉरेस्ट। मैनग्रोव फॉरेस्ट वो वो वाले फॉरेस्ट हो गए जो ज़्यादातर न, नमकीन पानी में होते हैं। These forests can survive in saline water, so they are found in Sundarbans and in the Andaman and Nicobar Islands. तो जो ये मैनग्रोव के जो जंगल होते हैं ये ज़्यादातर नमकीन पानी में उगते हैं, उन उनकी पैदावार होती है और ये ज़्यादातर सुंदरबन के जंगलों में होती है और साथ ही साथ अंडमान एंड निकोबार वहाँ के जंगलों में मिलते हैं। ये कुछ इस तरह के, देखो ऐसे ये छोटे छोटे होते हैं, इतने बड़े होते हैं और ये इसके इर्द गिर्द समुद्र का पानी होता है जो नमकीन होता है। Sundari is a common mangrove tree and the Sundarbans delta is name after it. तो जो सुंदर सुंदारी वहाँ पे पेड़ है, मैनग्रोव का पेड़ है, दरख्त है, उसकी वजह से वहाँ के जो डेल्टा है, यानी डेल्टा यानी वो जगह जहाँ पे दरिया दरिया बट जाता है, दरिया की बांटने की जगह होती है जहाँ पे अलग हो जाता है, तो वहाँ पे उसकी वजह से नाम पड़ा है सुंदरबन, सुंदारी की वजह से पड़ा है सुंदरबन डेल्टा का नाम, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह के होते हैं सुंदरबन के पेड़। ये देखिए आप, ये जो सामने से गुजर रहा है ये दरिया है और ये जो है ये पहाड़ी जंगल है जो आप, जिनको आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी में खासकर जो पहाड़ी इलाके में जो लोग रहते हैं उनको पता है इन सब के बारे में। और जो ये सुंदरबन के ख़ास तौर पे जंगल है कुछ इस तरह दिखते हैं अगर आप जाओगे कभी, अगर मौका मिला तो। तो यहाँ तक ही आज इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। आगे हम पढ़ेंगे जो इस चैप्टर का अहम है उसके बारे में हम पढ़ेंगे अगले वीडियो में, ठीक है। थैंक यू बच्चों।